नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। N T A U G C net विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम अपनी प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ को करने जा रहे हैं। इससे पहले हमने पहले के जो पच्चीस प्रश्न थे उनको अपनी पीछे वाली जो हमारी पहले एक वीडियो हो चुकी है उसमें कर लिया था। अगर आपने वो वाली हमारी वीडियो नहीं देखी है तो आप एम सी क्यू वाली जो हमारी प्लेलिस्ट है उसमें जाकर देख सकते हैं। आज हमारा जो प्रश्नोत्तरी का भाग दो है उसको हम करेंगे, जो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में जो पेपर हुआ था सेकंड पेपर हिंदी का, उसके जो पच्चीस प्रश्न हैं वो हम आज इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं ये जो पहला प्रश्न है, देखिए, न खास हिंदी न खास उर्दू, ज़बान गोया मिलीजुली हो, उपयुक्त कथन किसका है? तो देखिए विकल्प हैं शिवप्रसाद सितारे हिंद, भारतेंदु हरिश्चंद्र, राजा लक्ष्मण सिंह और जॉर्ज ग्रियर्सन। तो देखिए यहाँ से हमें थोड़ा सा आइडिया हो रहा है किस तरीके का एग्जाम आता है और किस तरीके के प्रश्न जो हैं वो पूछे जाते हैं। देखिए बहुत सिंपल और साधारण से प्रश्न पूछे जाते हैं। हिंदी भाषा से संबंधित ये प्रश्न पूछा गया है। पहले के जो दो तीन प्रश्न रहते हैं हमेशा वो भाषा से संबंधित ही पूछे जाते हैं। तो ये भाषा से संबंधित देखिए कि न खास हिंदी और न खास उर्दू ज़बान गोया मिलीजुली हो। तो देखिए उर्दू और हिंदी को मिले जुला रूप किसने माना था? जॉर्ज ग्रियर्सन तो इसमें नहीं आएगा। ये तीन विकल्प हमारे सामने हैं, शिवप्रसाद सितारे हिंद, भारतेंदु हरिश्चंद्र और राजा लक्ष्मण सिंह। भारतेंदु हरिश्चंद्र को बहुत सारे विद्वान ये मानते हैं कि इन्होंने क्या किया है, उर्दू का एक तरीके से ये उर्दू विरोधी रहे हैं। जब इन्होंने क्या किया, जो सर सैयद अहमद खां थे उनको इन्होंने उत्तर में कुछ कह दिया था उर्दू की, उसमें इन्होंने एक तरीके से आलोचना की थी। ठीक है, तो ये दो विकल्प तो नहीं होंगे, राजा लक्ष्मण सिंह और शिवप्रसाद सितारे हिंद। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा विकल्प नंबर एक, शिवप्रसाद सितारे हिंद। तो इन्होंने कहा था न खास हिंदी न खास उर्दू, जबान गोया मिलीजुली हो। प्रश्न नंबर दो, ये कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी की नहीं है। देखिए अगर हिंदी भाषा से संबंधित या बोली से संबंधित कोई प्रश्न आता है तो हम लोगों को जो बोलियों से बोलियों के ऊपर जो एक चार्ट बना हुआ है उसको याद करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ से एक प्रश्न हर बार पूछा ही जाता है। तो देखिए अभी पश्चिमी हिंदी पूछा है तो पश्चिमी हिंदी किसके अंतर्गत आती है? सबसे पहली बात तो ये है, ये आती है हमारे शौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत। ठीक है, शौरसेनी अपभ्रंश के अंतर्गत आती है पश्चिमी हिंदी। और पश्चिमी हिंदी में देखिए कितनी बोलियां हैं, छः बोलियां हैं। तो उनमें से विकल्प हैं देखिए इस प्रश्न के, कनौजी, बुंदेली, ब्रजभाषा और मगही। तो जो मगही है वो क्या है, वो बिहारी हमारी है, उसके अंतर्गत आती है। ठीक है, बिहारी हिंदी के अंतर्गत आती है मगही। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा ऑप्शन चार, मगही। तो अब देखिए इसको हम किस तरीके से देख लेते हैं। ये वाला जो चार्ट है इसको जो है हिंदी की बोलियों को याद करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि अगर ये हमने अपने दिमाग में बिठा लिया तो हम इसको ईजिली याद रख सकते हैं। फिर जो भी प्रश्न यहाँ से पूछा जाएगा, और एक ना एक प्रश्न यहाँ से हर बार परीक्षा में पूछा ही जाता है। तो देखिए अपभ्रंश है, पहले तीन अपभ्रंश हैं प्रमुख इसमें, शौरसेनी, अर्धमागधी और मागधी। शौरसेनी अपभ्रंश से जो उप उपभाषाएं निकली हैं देखिए पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी हिंदी और पहाड़ी हिंदी। तो देखिए पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आगे आती हैं छः जो हमारी बोलियां हैं, जिसमें तीन आकार बहुला और तीन क्या हैं, ओकार बहुला हैं। तो उसी के अंतर्गत देखिए यहाँ पर क्या आ रही हैं, कौरवी, हरियाणवी, बांगरू और दक्षिणी जो आकार बहुला हैं, जबकि ओकार बहुल जो हैं वो है ब्रज, बुंदेली और कन्नौजी। तो ये वाला जो चार्ट है ये हमें पूरा का पूरा याद होना चाहिए। आप किसी भी बुक से इस चार्ट को देख सकते हैं कि ये कैसे है और कैसे आप इनको याद रख सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है हिंदी में प्रचलित सिफारिश किस भाषा का शब्द है। तो अभी देखिए तीनों के तीनों जो प्रश्न हैं वो हमें कहाँ से मिल रहे हैं, भाषा संबंधी ही पूछे गए हैं। तो पहला पहले के चार पांच जो प्रश्न रहते हैं वो हिंदी भाषा से संबंधित ही रहते हैं। तो देखिए ये साधारण सा प्रश्न है पूछा गया है, और ये जो अरबी, फारसी, हिंदी, तुर्की वगैरह वगैरह जो शब्द हैं देखिए इनके लिए भी आपको कोई भी अपनी या व्याकरण की पुस्तक यहाँ से आप आप इनको पढ़ सकते हैं, जहाँ पर आप शब्दों के बारे में देखते हैं कि शब्द के कितने भेद हैं, शब्द के रूप कौन कौन से होते हैं, तो वहाँ पर आपको ये प्रश्न का उत्तर मिल जाएगा। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो जो है फारसी। चलिए अब हम अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर चार, संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ प्रकाशित होता है उसे क्या कहते हैं। तो देखिए अभी चौथा प्रश्न हमारा चल पड़ा है, हम भाषा से इधर उधर नहीं हुए हैं, व्याकरण से या भाषा से ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो देखिए ये संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से, मतलब जो शब्दों को जोड़ता हो उसको क्या कहते हैं, कारक। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा कारक, ऑप्शन नंबर दो। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर पाँच, इस मेले का मुख्य उद्देश्य है कि व्यापार की वृद्धि हो, यह किस प्रकार का वाक्य है। तो देखिए पांचवां प्रश्न भी किसका है, व्याकरण से ही पूछा गया है कि इस मेले का मुख्य उद्देश्य है कि व्यापार की वृद्धि हो, कैसा वाक्य है, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, साधारण वाक्य या फिर उद्देश्यवर्धक वाक्य। देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा मिश्र वाक्य, विकल्प नंबर दो। देखिए कैसे, इस मेले का मुख्य उद्देश्य है, तो मिश्र वाक्य की पहचान ये होती है कि जहां पर जो पहला वाक्य है वो दूसरे वाक्य पर क्या हो, आश्रित हो।
पहले वाक्य को पढ़ने के पश्चात हमें पूर्ण ज्ञान नहीं होता कि क्या चीज़ हो रही है, है ना। देखिए इस मेले का मुख्य उद्देश्य है, अभी हमें निश्चित नहीं है कि उस मेले का उद्देश्य क्या है, लेकिन जब हम आगे वाले वाक्य को पढ़ते हैं कि व्यापार की वृद्धि हो, कि मतलब उस मेले का उद्देश्य है व्यापार की वृद्धि होना। पहले हमें पूरी सूचना नहीं मिल रही है कि उद्देश्य तो है लेकिन है क्या, व्यापार की वृद्धि होने से हमें मालूम चल पड़ा। तो मतलब जहाँ पर एक वाक्य दूसरे वाक्य पर आश्रित हो उसे क्या कहते हैं, मिश्र वाक्य कहते हैं। दूसरा जो इसको याद करने का तरीका है वो है कि बीच में जिसके लगा हो। ये देखिए है के बाद क्या लगा है, कि लगा है। तो सिंपली सा आपने याद रखना है कि जिसके बीच में क्या है, कि आए, वो क्या है, मिश्र वाक्य है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर छः, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय में सब कार्यवाहियां अंग्रेजी भाषा में ही होंगी। देखिए छह प्रश्न, छह के छह जो प्रश्न है ये दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था। सारे के सारे प्रश्न कहाँ से अभी तक भाषा से ही पूछे जा रहे हैं। तो हिंदी भाषा का जो वर्णन मिलता है वो किन अनुच्छेदों में है, तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन, ये हम सब लोगों को जानकारी होनी चाहिए। और ये वाले जो राजभाषा संबंधी जो अधिनियम है, जो अनुच्छेद हैं, उनके ऊपर भी हमने एक वीडियो बना के रखी है। अगर आपने वो भी नहीं देखी है तो वो भी आप प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं। ठीक है, ये देखिए विकल्प हैं तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ चौवालीस, तीन सौ छियालीस और तीन सौ अड़तालीस। तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए, देखिए क्योंकि उच्चतम न्यायालय या न्यायालय से संबंधित जो भी कार्यवाहियां अंग्रेजी भाषा में होंगी तो न्यायालयों के लिए कौन सा अनुच्छेद है, तीन सौ अड़तालीस। तो इसका जो सही विकल्प होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार। अब देख लेते हैं हम कि अन्य अनुच्छेदों में क्या क्या चीज़ें हैं। देखिए तीन सौ तैंतालीस कहता है कि संघ की जो राजभाषा होगी वो हिंदी और लिपि क्या होगी, देवनागरी। फिर इसके अलावा अंकों का जो रूप होगा देखिए वो अंतर्राष्ट्रीय ही रहेगा और संविधान लागू होने के पंद्रह वर्षों तक राजभाषा अंग्रेजी रहेगी। साथ ही संसद को कानून बनाने की शक्ति भी प्रदान की जाएगी। तो ये तीन सौ तैंतालीस अनुच्छेद कहता है। इनको याद करने के लिए हमने इस तरीके से भी कहा था कि तैंतालीस और चौवालीस जो अनुच्छेद हैं वो किससे हैं, संसद से। ठीक है, और पैंतालीस, छियालीस और सैंतालीस ये हैं राज्य से संबंधित, और अड़तालीस और उनचास ये किससे हैं, ये हैं हमारे न्यायालयों से, और पचासवां और इक्यावनों वो भाषाई आधार पर जो अल्पसंख्यक हैं उनके लिए। ठीक है, तो आप इसको इस तरीके से दो तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए तीन सौ चौवालीसवां जो अनुच्छेद है वो है राजभाषा आयोग, और इसका गठन कौन करता है, राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, प्रथम अध्यक्ष कौन थे इसके, आ, ये बीजी खेर। ठीक है, तो राज्य से संबंधित देखिए अगला हमने कर पहले मैंने बता दिया कि पैंतालीस, छियालीस और सैंतालीस के किससे हैं, राज्य से संबंधित हैं, कि एक दूसरे से या राज्य जो है एक दूसरे से किस में पत्राचार के लिए किस भाषा का प्रयोग करेंगे, ये इसमें बताया गया है। ठीक है, तीन सौ छियालीस में। तो देखिए जो राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में बना उसके द्वारा राज्यों का बंटवारा क ख ग श्रेणी में, तो ये किसके अंतर्गत आता है, इसी में आता है, है ना, कि जो राज्यों का बंटवारा होता है वो उसका वर्णन कहाँ मिलता है? तीन सौ छियालीस में मिलता है, क ख ग श्रेणी में। तो देखिए इनको भी याद करने की मैंने ट्रिक वहाँ पर बता दी है कि क श्रेणी के राज्य को कैसे याद करेंगे, जो ख श्रेणी के राज्य हैं उनको हम कैसे याद रख सकते हैं। तो आप आपको ये ईजिली हो जाएगा अगर आप वो वाले हमारे वीडियो आपने देखी होगी। अगला अनुच्छेद है तीन सौ अड़तालीस, तो वो है न्यायालयों की कार्रवाई अंग्रेजी भाषा में ही होगी, तो यही उसका उत्तर था। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं हम क्या है। प्रश्न नंबर सात, अच्छी हिंदी बस एक ही व्यक्ति लिखता था, यह कथन किस आलोचक ने किसके बारे में कहा था? तो देखिए बहुत ज़्यादा प्रश्न हिंदी के बारे हिंदी से पूछे गए हैं, ये भी हिंदी भाषा से रिलेटेड ही अभी आ रहा है कि हिंदी बस एक ही व्यक्ति लिखता था, यह कथन किस आलोचक ने किसके बारे में कहा था? देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी ने निराला के बारे में, या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी ने बाल मुकुंद गुप्त के बारे में, रामचंद्र शुक्ल ने जयशंकर प्रसाद के बारे में, नंद दुलारे वाजपेयी ने महावीर प्रसाद द्विवेदी के बारे में। तो देखिए ये जो बात कही थी ये कही थी महावीर प्रसाद द्विवेदी ने बाल मुकुंद गुप्त के बारे में, उनकी हिंदी को देखते हुए, है ना। तो इसका विकल्प होगा विकल्प नंबर दो सही उत्तर। ठीक है, तात्विक दृष्टि से न तो हम इन्हें या कबीर को पूरे अद्वैतवादी कह सकते हैं और न ही एकेश्वरवादी। कबीर से संबंधित यह विचार किसका है? तो देखिए जो चार स्तंभ हैं भक्तिकाल के, ठीक है, कबीर, सूर, तुलसी, जायसी, तो इन चारों के बारे में खासकर ये जो तीन चार नाम हैं जो प्रमुख प्रमुख आलोचक हैं वो क्या कहते हैं उनके बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनसे संबंधित प्रश्न कोई ना कोई ज़रूर पूछा जाता है। जो आलोचक ने चारों के बारे में क्या क्या चीज़ें कही हैं वो हमें तभी पता चलेंगी जब हम उनके उस चीज़ को पढ़ेंगे। तो देखिए हिंदी साहित्य का इतिहास जो शुक्ल का है, डॉक्टर नगेंद्र का है, डॉक्टर बच्चन सिंह का दूसरा इतिहास है, और रामस्वरूप चतुर्वेदी का जो संवेदना का इतिहास है, ठीक है। तो ये जो इतिहास की कुछ एक किताबें हैं इनको हमें इन चारों के बारे में, ये जो चार स्तंभ मैंने बताए इनके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी होनी चाहिए और इन्होंने क्या कहा है इनके बारे में, है ना। तो तब हम इस तरीके के प्रश्नों को ईजिली कर पाएंगे। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा रामचंद्र शुक्ल। तो रामचंद्र शुक्ल को तो हम छोड़ ही नहीं सकते कि उन्होंने किसी को भी नहीं छोड़ा, ऐसी कोई भी उन विधा नहीं है जिस पर उन्होंने टीका टिप्पणी न की हो, है ना। इसीलिए तो उनको क्या कहा जाता है, हिंदी साहित्य का सेंटा क्लॉज कहा जाता है, है ना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल को। अगला जो प्रश्न है देखिए प्रश्न नंबर नौ, सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन किस तरह का ग्रंथ है? सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन, ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये रचना बहुत बार पूछी जाती है। व्याकरण संबंधी है या ज्योतिष संबंधी है, फिर साहित्यिक है या फिर धार्मिक है। तो देखिए सिद्ध हेमचंद्र जो है, हेमचंद्र ने लिखा है जिसे प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है, तो उन्होंने क्या व्याकरण ही लिखा ना, प्राकृत का पाणिनि, इसलिए उनको कहा जाता है। और हिंदी का पाणिनि अगर पूछा जाए तो कामता प्रसाद गुरु, ठीक है।
तो देखिए ये क्या है, व्याकरण संबंधी ग्रंथ है। तो ऑप्शन एक इसका क्या होगा, सही होगा। चलिए हेमचंद्र के बारे में देख लेते हैं। इनका जन्म दस सौ अट्ठासी में और मृत्यु इनकी ग्यारह सौ पैंतालीस में हुई। इनको प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है। गुजरात के जो सोलंकी राजा सिद्धराज जयसिंह और उनके भतीजे कुमारपाल के राज दरबार में ये आश्रित थे। ठीक है, प्रसिद्ध व्याकरण है इनका सिद्ध हेमचंद्र शब्दानुशासन, और संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश का इसमें क्या है, समावेश है इनकी इस रचना में। इनकी अन्य रचनाएं देखिए, कुमारपाल चरित्र, योगशास्त्र, प्राकृत व्याकरण, छंदानुशासन और देशी नाममाला कोश। तो ये थोड़ी सी जानकारी हेमचंद्र के बारे में थी, बहुत महत्वपूर्ण है। कई बार इनके बारे में पूछ लिया जाता है, कई बार इनको क्रमानुसार रखने को आता है जितने भी ये व्याकरण हैं, है ना। तो चलिए अब हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर दसवां, जमीन पक रही है किसका कविता संग्रह है? नागार्जुन, नरेश मेहता, केदारनाथ अग्रवाल या केदारनाथ सिंह। तो देखिए दो विकल्प यहाँ पर सेम सेम है। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं कि इनमें कंफ्यूजन पैदा करने के लिए ही इस प्रकार के प्रश्न दिए जाते हैं, है ना। तो इनकी रचनाओं में या इनके नाम में हमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर चार, केदारनाथ सिंह। सीधा सा प्रश्न पूछा गया था, सिंपल सा। और इनकी जो रचनाएं हैं देखिए केदारनाथ सिंह के जो कविता संग्रह हैं वो हैं अभी बिल्कुल अभी उन्नीस सौ साठ में, ज़मीन पक रही है उन्नीस सौ अस्सी, यहाँ से देखो उन्नीस सौ तिरासी, अकाल में सारस उन्नीस सौ अट्ठासी, उत्तर कबीर और अन्य कविताएं उन्नीस सौ पंचानवे, बाघ उन्नीस सौ छियानवे, टॉलस्टॉय और साइकिल दो हज़ार पाँच, सृष्टि पर पहरा दो हज़ार चौदह होगा, यहाँ पर चौबीस हो गया है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा, ये दो हज़ार चौदह है। ठीक है, तो देखिए कहने का क्या मतलब है, हमारे जो पाठ्यक्रम में शामिल हैं वो है दो हज़ार चार तक ही, तो बाघ तक आपने इनको याद कर ही लेना है। कई बार इनकी जो ये कविता संग्रह है इनका भी क्या पूछा जाता है, कालक्रम अनुसार पूछा जाता है। ठीक है, तो वो मैंने आपके सामने रख दिया है कि कब किसका प्रकाशन हुआ है। ठीक है, तो ये केदारनाथ सिंह के कविता संग्रह थे। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, प्रश्न नंबर ग्यारह, किस विद्वान ने कहा था कि बुद्धदेव के बाद भारत में सबसे बड़े लोकनायक तुलसीदास थे? तो देखिए मैंने पहले ही आपको कहा कि तुलसी, सूर, जायसी और कबीर, इनके बारे में पूछा ही जाता है। और खासकर देखिए वही जो मैंने पहले भी कहा आपको, विद्वान इसमें आ रहे हैं। देखिए कामिक बुल्के हैं, जॉर्ज ग्रियर्सन है, विलियम जोन्स है, विलियम केरी है। तो इन तीनों को अगर हम देखें, एक, तीन और चार विकल्पों को, तो इन्होंने, हम देखते हैं कि जब हम हिंदी साहित्य के बारे में पढ़ते हैं तो हम कहीं पर भी जिक्र नहीं आता है। तो थोड़ा सा एग्जाम में क्या करना है हमने कि कॉमन सेंस भी यूज़ करनी है कि इसका जो उत्तर है वो जॉर्ज ग्रियर्सन ही हो सकता है। क्यों? क्योंकि जॉर्ज ग्रियर्सन ने ही हिंदी साहित्य के बारे में कुछ ना कुछ लिखा हुआ है इन औरों की अपेक्षा। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो, जॉर्ज ग्रियर्सन। चलिए इसके बारे में देख लेते हैं कि जो तुलसीदास हैं इनके बारे में किन किन विद्वानों ने कौन कौन सी चीज़ें कही हैं। तो देखिए कलिकाल का वाल्मीकि इनको कहते हैं नाभादास, मुगल काल का सबसे महानायक स्मिथ जी कहते हैं, बुद्धदेव के बाद सबसे महानायक तो ये कहा है देखिए जॉर्ज ग्रियर्सन ने। भारतवर्ष का लोकनायक वही हो सकता है जो समन्वय करने का अपार धैर्य लेकर आया हो। तुलसी का सारा का सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो देखिए ये भी बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है हजारी प्रसाद द्विवेदी की कि तुलसी का सारा काव्य क्या है, समन्वय की विराट चेष्टा है। हिंदी काव्य की सब प्रकार की रचना शैली के ऊपर गोस्वामी तुलसीदास ने अपना ऊंचा स्थान प्रतिष्ठित किया है और यह उच्चता और किसी को प्राप्त नहीं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये बात कहते हैं। देखिए शुक्ल का अगला कथन है कि तुलसीदास उत्तरी भारत की समग्र जनता के हृदय में पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा के साथ विराज रहे हैं, ये कहते हैं शुक्ल जी। और रामविलास शर्मा इन्हें कहते हैं जातीय कवि, जबकि मानस का हंस अमृतलाल नागर कहते हैं, और मानस का हंस के नाम से ही इन्होंने उपन्यास की रचना भी की है। तो ये हो गए जो तुलसीदास थे उसके उनके बारे में विद्वानों के क्या क्या मत हैं, क्या उनको वो कहते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी के प्रथम प्रोफेसर कौन थे? तो देखिए फोर्ट विलियम कॉलेज से भी प्रश्न पूछा जाता है अमूमन, एक आध साल साल में एक बार तो ज़रूरी पूछा जाता है फोर्ट विलियम कॉलेज से, है ना। या इसकी स्थापना कब हुई, या इसकी स्थापना किसने की, या इसके जो प्रथम प्रोफेसर थे, या किस आ, किन अध्यापकों का संबंध रहा इस कॉलेज से, है ना। इस तरीके से यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए इसमें है Gilchrist, Pincott, William Jones, Grierson. तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा जॉन गिलक्राइस्ट। हालांकि यहाँ पर गिलक्रिस्ट लिखा है तो ऑप्शन एक इसका क्या है, सही उत्तर होगा। देखिए फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। अठारह सौ में इसकी स्थापना हुई थी वेल्जली के द्वारा, ठीक है, मार्कविस वेल्जली इनका पूरा नाम था, और इन्होंने अठारह सौ में इसकी क्या थी, कॉलेज की स्थापना की थी। और अठारह सौ में ही डॉक्टर जॉन बोर्थविक गिलक्राइस्ट को प्रथम प्रोफेसर बनाया गया। तो देखिए इनका पूरा नाम क्या था, डॉक्टर जॉन बोर्थविक गिलक्राइस्ट, और ये स्कॉटिश थे, है ना, स्कॉटलैंड से थे ये, ठीक है। इन्होंने खड़ी बोली की तीन शैलियाँ निर्धारित की। तो, तो देखिए इन्होंने तीन जो शैलियाँ निर्धारित की हैं, दरबारी, हिंदुस्तानी, हिंदवी। तो हिंदवी शैली को ये मानते हैं गंवारू शैली, ठीक है। तो ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है कि जॉन जॉन गिलक्राइस्ट क्या है, किस शैली को गंवारू शैली का नाम इन्होंने दिया है, तो वो है हिंदवी, है ना। जबकि जो दरबारी थी या फारसी थी उसको ये कहते थे कि वो बहुत एक तरीके से आम जनमानस से दूर की भाषा थी। क्यों? क्योंकि वो एक तरीके से राजकीय भाषा थी ना, राज दरबार की भाषा। तो राज दरबार की भाषा क्या थी उस वक्त, फारसी थी, इसलिए जो राजभाषा हम आज भी देखते हैं तो वो आम जनमानस की समझ से परे होती है। तो दरबारी भाषा को उसको वो क्या कहते थे कि जनमानस से दूर की भाषा है, निरीह है वो, है ना। फिर आती है तीसरी जो हिंदुस्तानी हमारी बच जाती है, इस शैली को कहते थे वो सबसे सही है कि the grand popular speech of Hindustan, इसको कहते थे वो हिंदुस्तानी शैली को, है ना, the grand popular speech of Hindustani.
ठीक है, तो ये था फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में और जॉन गिलक्राइस्ट के बारे में थोड़ा सा जानकारी। अब हम देख लेते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तेरह, उर्वशी पर लिखी गई किसकी समीक्षा से विवाद उत्पन्न हो गया था? तो देखिए उर्वशी जो एक बहुत महत्वपूर्ण रचना है, है ना, रामधारी सिंह दिनकर की, और इस पर जो विवाद उत्पन्न हो गया था ये किसकी समीक्षा थी? भगवत शरण उपाध्याय की। तो इसका जो सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन चार। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। जेही पंखी के नियर होई, कहे बिरह के बात, सोई पंखी जाई जरी, तरिवर होई निपात। ऊहात्मकता के अतिरिक्त उक्त पंक्तियों में व्यक्त भाव की क्या विशेषता है? देखिए ऊहात्मकता के अलावा इसमें क्या है, भाव समझना है हमने। ठीक है, तो देखिए हमने विकल्पों को सही तरीके से पढ़ना है, क्योंकि ऐसे प्रश्नों में क्या होता है कि एक दो विकल्प तो बिल्कुल उल्टे ही दिए होते हैं, वो कभी उसका उत्तर होता ही नहीं है। देखिए इसमें प्रेम की विलक्षणता नहीं है। ठीक है, तो प्रेम की विलक्षणता तो नहीं है, ये पहला विकल्प है। दूसरा है कवि वेदना के स्वरूप विश्लेषण में नहीं, ताप की मात्रा में नापने में प्रवृत्त है। तो ताप की मात्रा में प्रवृत्त है ये अभी कह रहे हैं। इसमें विरह ताप की वेदनात्मक स्वरूप की अत्यंत विशद व्यंजना की गई है। इसमें संत्रासयुक्त श्रृंगार के कारण स्वाभाविक प्रेम की व्यंजना नहीं हुई है। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर तीन। इसमें क्या है, विरह ताप की वेदनात्मक स्वरूप की अत्यंत विशद व्यंजना कही गई है। किसके अलावा? ऊहात्मकता के अलावा। तो विरह ताप के वेदनात्मक स्वरूप की अत्यंत विशद और विशद व्यंजना की गई है। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, प्रश्न नंबर पंद्रह, मैं कहता हूं आंखिन देखी, तू कहता कागद की लेखी। तो ये किसकी पंक्तियां, सबसे पहले तो ये भी हमें जानकारी होनी चाहिए, ये कबीर जी ने कहा है, है ना। तो इन पंक्तियों का आशय क्या है उनका कहने का, देखिए प्रत्यक्ष ज्ञान और पुस्तकीय ज्ञान एक ही है, या फिर प्रत्यक्ष ज्ञान को ही पुस्तकों में लिखा जाता है, या फिर प्रत्यक्ष ज्ञान पुस्तकीय ज्ञान से हीन है। चौथा विकल्प है स्वानुभव शास्त्रीय ज्ञान से बड़ा है। तो देखिए कबीर ने किस कंटेक्स्ट में ये बात कही थी कि मैं कहता हूँ आंखिन देखी, तू कहता कागद की लेखी। मतलब वो यथार्थ को मानते हैं ना, कि जो चीज़ खुद इंसान ने जी हो उसी को वो कहता है। तो चौथा जो विकल्प है वो इसका सही होगा कि स्वानुभव क्या है, शास्त्रीय ज्ञान से बड़ा होता है, कि पुस्तकीय ज्ञान से ज़्यादा क्या ज़्यादा ज़रूरी होता है, व्यवहारिक चीज़ें ज़रूरी होती हैं, है ना। ये मानते हैं कबीर जी और यही इनकी पंक्तियों का क्या है इसमें आशय है। ठीक है, तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर सोलहवां, गीत फरोश में कवि क्या कहना चाहता है। तो देखिए जितनी भी पंक्तियां आ रही हैं वो सब न कहीं ना कहीं हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, और गीत फरोश जो भवानी प्रसाद मिश्र की रचना है, है ना, ये हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है और उसका जो भाव है देखिए वो हमें पढ़ना ही पड़ेगा। अब की जिन कवि जो कविताएं लगी हैं एटलीस्ट उनको तो हमें पढ़ना ही है, उनका केंद्रीय भाव क्या है। तो देखिए यहाँ पर कवि के लिए सुनहरे अवसर बहुत हैं, ये ऑप्शन एक है। दूसरा है कि दूसरों के मनमाफिक कविता लिखने और बेचने के लिए कवि विवश है, कवि पैसे के लिए गीत लिखता है, कवि ज्ञान और संवेदना से हीन होता जा रहा है। तो देखिए ये नीचे के जो दो वाले विकल्प हैं ये तो बिल्कुल भी नहीं होंगे, क्योंकि पैसे के लिए गीत कोई भी कवि नहीं लिखता है। अगर कोई कवि है वो क्यों लिख रहा है, क्योंकि उसके जो भाव हैं वो उनको अभिव्यक्ति के लिए है ना, ठीक है। फिर कवि ज्ञान और संवेदना से हीन होता जा रहा है, नहीं ऐसा भी नहीं है। और गीत फरोश में जो क्या चीज़ है देखिए वो क्या है, वो दूसरों के मनमाफिक कविता लिखने और बेचने के लिए क्या है, विवश है। तो इसका उत्तर जो क्या होगा वो विकल्प नंबर दो होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर सत्रह, राम तुम मानव हो ईश्वर नहीं हो क्या, विश्व में रमे हुए नहीं सभी कहीं हो क्या। ठीक है, आधुनिक दृष्टिकोण से प्रेरित मैथिली शरण गुप्त ने राम के विषय में यह काव्योक्ति किस काव्य ग्रंथ में लिखी है? तो देखिए पंचवटी है, साकेत है, नहुष है और फिर आपका विष्णुप्रिया है। तो ये जो अलग अलग विकल्प दिए हैं, देखिए अगर मैंने पहले भी आपको कहा कि ऐसे प्रश्न जहाँ पर आपको लगता है कि आप फंस रहे हैं, आपने साकेत पूरा नहीं पढ़ा है तो या पंचवटी पूरी नहीं पढ़ी है, तो आपने एक थोड़ा सा अपने दिमाग को हिलाना है कि पंचवटी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल नहीं है, नहुष भी नहीं है, विष्णुप्रिया भी नहीं है, तो इसका उत्तर हम किसकी ओर जाएंगे, साकेत की ओर जाएंगे और साकेत ही इसका सही आंसर है। तो पंक्तियाँ जो महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं वो हमें याद करनी पड़ेंगी, जितने भी हमारी कविताएँ लगी हैं, है ना। तो साकेत देखिए इनका जो महाकाव्य है तो वहाँ से ये पंक्तियाँ ली गई हैं, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दो। क्लियर है। अगला हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर अठारह, धर्मवीर भारती के संदर्भ में क्या सही नहीं है? वे व्यक्ति स्वतंत्रता के विरोधी कवि हैं, व्यक्ति स्वतंत्रता के पक्षधर हैं, या फिर कैशोर भावुकता के लेखक हैं, वे मिथकीय संदर्भों पर आधारित कविता लिखने वाले कवि हैं। तो सही कौन सा नहीं है? देखिए विकल्प नंबर एक, व्यक्ति स्वतंत्रता के विरोधी नहीं थे वो, है ना, पक्षधर ही हैं। अगला प्रश्न आता है प्रश्न नंबर उन्नीस, अंधेर नगरी नाटक का अंतिम दृश्य क्या है? तो देखिए अंधेर नगरी नाटक, तो नाटक के दृश्यों के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए कि उसमें कितने दृश्य हैं और कौन कौन से वो हैं। ठीक है, तो देखिए अरण्य है, जंगल है, बाजार है, फिर शमशान शमशान है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, शमशान। अगला हम देख लेते हैं प्रश्न नंबर बीसवां, मैं भावना में एक भावना का वर्णन किया है मैंने, सॉरी मेरे लिए वह संबंध और संबंधों से बड़ा है, मैं वास्तव में अपनी भावना से प्रेम करती हूँ जो पवित्र है, कोमल है, अनश्वर है। यह संवाद किस पात्र का किसके प्रति है? तो देखिए नाटक से ये पूछा गया है, है ना, तो इसके बारे में भी हमें जानकारी होनी चाहिए। जितने भी हमारे पाठ्यक्रम में नाटक लगे हैं दस ग्यारह, उनकी थोड़ी थोड़ी चीज़ें या जो जो महत्वपूर्ण हैं उनको हमें देखना पड़ेगा। तो ये मल्लिका का क्या है, अंबिका के प्रति कथन है। क्लियर है। अगला जो प्रश्न देख लेते हैं हम, भाषा ठीक करने से पहले ही मैं मनुष्य को ठीक करना चाहता हूँ, समझे, प्रस्तुत संवाद चंद्रगुप्त नाटक के किस पात्र का है? देखिए चंद्रगुप्त पात्र के किस पात्र का है? ये है वररुचि, चाणक्य या चंद्रगुप्त या फिर राक्षस। तो देखिए कथन पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए नाटक को एग्जाम से पहले एटलीस्ट एक एक बार जरूर पढ़ लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा हमारे लिए, है ना। तो ये पंक्तियाँ किसकी हैं? ये चाणक्य की हैं। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम, प्रश्न नंबर बाईसवां, सर्वसुख नामक अग्रवाल बनिया की कथा किस उपन्यास में उल्लिखित है? ये वाला प्रश्न हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। जो सर्वसुख है वो किसका है? देवरानी जेठानी की कहानी का पात्र है, है ना, अग्रवाल बनिया। तो ये उपन्यास से पूछा गया है प्रश्न, इसका होगा ऑप्शन एक। अगला जो प्रश्न है देखिए प्रश्न नंबर तेईस, ये भी उपन्यास से ही है, हालांकि हमारी जो दूसरी यूनिट चली है उसमें हम इस चीज़ को पढ़ेंगे अभी। हिंदी में नॉवेल के अर्थ में उपन्यास पद का प्रथम प्रयोग, मतलब उपन्यास जो पद है उसका सबसे पहला प्रयोग किसने किया है हिंदी में? महावीर प्रसाद द्विवेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण श्रीवास्तव या फिर बालकृष्ण भट्ट। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है ये, दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में जो पूछा गया था फिर से इसको, और ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इन्होंने क्या किया था? नॉवल के अर्थ में उपन्यास पद का प्रथम प्रयोग किया था। क्लियर है। देखिए सिंपल सा सीधा प्रश्न पूछा गया है, है ना। अगला प्रश्न भी उपन्यास से ही संबंधित है। देखिए तीन प्रश्न उपन्यासों से ही पूछे गए हैं लगातार। तलाकशुदा माता पिता की संतान की मानसिकता पर आधारित उपन्यास है। तो देखिए महाभोज है, अंधेरे बंद कमरे हैं, आपका बंटी है, शेखर एक जीवनी है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका बंटी। आज का आखिरी प्रश्न अब देख लेते हैं कि अंतिम प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा निबंध रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित नहीं है। तो देखिए रसात्मक रसात्मक बोध के विविध रूप, सौंदर्य बोध और शिवत्व बोध, साधारणीकरण और व्यक्ति वैचित्र्यवाद, काव्य में लोकमंगल की साधनावस्था। तो देखिए रामचंद्र शुक्ल द्वारा जो रचित नहीं है वो है विकल्प नंबर दो, सौंदर्य बोध और शिवत्व बोध। तो ये वाला इनका जो निबंध है नहीं है, बाकी तीन इन्हीं के हैं। तो ये थे दोस्तों आज के पच्चीस प्रश्न। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगले पच्चीस प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।